आज हम जो पाठ पढ़ने वाले हैं उसका नाम है चतुर्भुज। चतुर्भुज को अंग्रेजी में Quadrilaterals कहते हैं। चतुर्भुज का क्या मतलब है? चतुर्भुज का मतलब है चार भुजाओं वाला। किसी भी आकार की चार भुज होती है उसे चतुर्भुज कहते हैं। इसका एक उदाहरण देखते हैं। यहाँ ए बी सी डी एक चतुर्भुज है। इसके भुज हैं A B, B C, C D और डी ए। ये चार होने के कारण इसे चतुर्भुज कहते हैं। ए, बी, सी और डी इसके कोने होते हैं। ए बी और ए डी के बीच के माप को हम कोण कहते हैं। कोण को अंग्रेजी में एंगल भी कहते हैं। चतुर्भुज को हम कहाँ कहाँ देखते हैं? बचपन में सभी ने पतंग तो खेली ही होगी। पतंग भी एक चतुर्भुज है। इसके भी चार भुज हैं, जैसे ये एक भुज, यह भी एक भुज, ये भी एक भुज, ये भी एक भुज, चार भुज हैं। किताब, किताब भी एक चतुर्भुज है। इसके भी चार भुज हैं, एक, दो, तीन और चार। हमारे भारत देश का झंडा, यह भी एक चतुर्भुज है। इसके भी चार भुज हैं। दुनिया में कई जगहों पे चतुर्भुज पाए जाते हैं, इसीलिए इसके बारे में विस्तार से पढ़ना बहुत आवश्यक है। उदाहरण है, मकान बनाते समय भी चतुर्भुज का ज्ञान आवश्यक है। भुजाओं की लंबाई तथा कोणों के माप के आधार पर चतुर्भुज के कई प्रकार होते हैं। चतुर्भुज के प्रकार, पहला है समांतर चतुर्भुज, इसे पैरेललोग्राम भी कहते हैं। दूसरा समचतुर्भुज, तीसरा आयत, चौथा वर्ग। चलो अब हम एक एक करके इन सभी के बारे में पढ़ते हैं। पहला समांतर चतुर्भुज, जो कि ऐसा दिखता है। समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं परस्पर समांतर होती हैं, यानी ए बी और सी डी समांतर है और ए डी और बी सी समांतर है।
इसकी विपरीत भुजाओं का माप समान होता है, यानी ए बी और सी डी का माप समान है, बी सी और ए डी का माप समान है। इसके विकर्ण परस्पर समविभाजित करते हैं, यानी ए ओ और ओ सी का माप समान है, बी ओ और ओ डी का माप समान है। समांतर चतुर्भुज में विपरीत कोण समान होते हैं, यानी ए और सी समान है, बी और डी समान है। समांतर चतुर्भुज में सम्मुख कोणों का माप 180 डिग्री होता है, यानी ए और बी का माप 180 हुआ। चलो अब हम एक उदाहरण देखते हैं। समांतर चतुर्भुज पी क्यू आर एस में क्यू यदि 130 है, इस आधार पर अन्य कोणों का माप लिखो। हमने पढ़ा था समांतर चतुर्भुज में विपरीत कोण का माप समान होता है, यानी एस और क्यू समान है, यानी इसका माप 130 डिग्री है और, और इसमें सम्मुख कोण का माप 180 होता है, यानी इस आधार पर P का माप 50 डिग्री हुआ तो R का माप भी 85 डिग्री ही होगा। समांतर चतुर्भुज के बाद समचतुर्भुज भी आता है, जिसे हम रोम्बस भी कहते हैं। यहाँ ए बी सी डी एक समचतुर्भुज है, जिस चतुर्भुज की सभी भुजाएँ परस्पर सर्वांगसम हो यानी कॉन्ग्रुएंट हो, उसे समचतुर्भुज कहते हैं। यानी ए बी और BC और CD और AD का माप समान है। इसके विकर्ण के बीच का माप 90 डिग्री होता है, यानी BOC का माप 90 डिग्री है। इसमें भी विपरीत कोण समान होते हैं, यानी A और C समान है, B और D समान है। सम्मुख कोण का माप भी 180 डिग्री होता है, यानी A plus B 180 degree है। इसके विकर्ण भी परस्पर समविभाजित करते हैं, यानी AO और OC का माप समान है, BO और OD का माप समान है। अब हम एक उदाहरण देखते हैं। समचतुर्भुज PQRS में यदि OPS का माप पिचहत्तर डिग्री है तो QRS का माप ज्ञात करो। हमने पढ़ा था कि समचतुर्भुज में विपरीत कोण का माप समान होता है, यानी QRS का माप और QPS का माप समान है। समचतुर्भुज में विकर्ण कोण को दो भाग में समान बांटता है, यानी QPO और OPS का माप समान है, यानी QPO का माप पिछहत्तर हुआ तो QPS का माप QPO का माप और OPS का माप जोड़ने पे मिल जाएगा, जो कि 150 डिग्री होगा। तो QRS का माप भी 150 डिग्री होगा। समचतुर्भुज के बाद आयत भी आता है, जिसे हम रेक्टेंगल भी कहते हैं। आयत जिस चतुर्भुज के सभी कोण समकोण होते हैं, यानी 90 डिग्री होते हैं, उस चतुर्भुज को आयत कहते हैं। इसमें विपरीत भुजाओं का माप समान होता है, यानी AB और CD का माप समान है, BC और AD का माप समान है। इसमें विकर्ण का माप भी समान होता है, यानी AC और BD का माप समान है। आयत में भी विकर्ण परस्पर समविभाजित करते हैं। समविभाजित का मतलब बाइसेक्ट, यानी AO और OC का माप समान है, BO और OD का माप समान है। अगर हम इसको और इन इसको और इसको देखें तो हम ये बता सकते हैं कि AO और OC और BO और OD इन सभी का माप समान है। अब हम एक उदाहरण देखते हैं। आयत PQRS में यदि PQ का माप सात सेमी और PS का माप नौ सेमी है तो QR और SR का माप ज्ञात करो। हमने पढ़ा था आयत में विपरीत भुजाओं का माप समान होता है, यानी SR का माप PQ के समान होगा जो कि सात सेमी होगा। और QR का माप PS के समान होगा, यानी नौ सेमी होगा। आयत के बाद वर्ग आता है जिसे हम स्क्वायर भी कहते हैं। वर्ग ABCD यहाँ एक वर्ग है। जिस चतुर्भुज की भुजाएँ परस्पर सर्वांगसम तथा सभी कोण समकोण हो उसे वर्ग कहते हैं। वर्ग में सभी भुजाओं का माप समान होता है, यानी A B, B C, C D, D A का माप समान है। सभी कोण समकोण होते हैं और वो नब्बे डिग्री होते हैं। इसमें विकर्ण के बीच का माप नब्बे होता है। वर्ग में भी विकर्ण परस्पर समविभाजित करते हैं, यानी AO और OC का माप समान है, BO और OD का माप समान है।
यहाँ विकर्ण भी समान होते हैं, यानी AC और BD का माप समान है। चलो अब हम एक उदाहरण देखते हैं। वर्ग DEFG के विकर्ण DF तथा EG परस्पर बिंदु M पर प्रतिच्छेदित करते हैं। यदि DM का माप सात सेमी है तो EG का माप ज्ञात करो। हमने पढ़ा था विकर्ण परस्पर समविभाजित करते हैं, यानी DM का माप MF के बराबर होगा, यानी MF का माप सात सेमी होगा। तो DF का माप DM और MF को जोड़ने पे मिलेगा, यानी सात प्लस सात चौदह सेमी होगा। हमने यह भी पढ़ा था कि वर्ग में विकर्ण समान होते हैं, यानी EG का माप DF के समान होगा, जो कि चौदह सेमी है। चतुर्भुज के चार प्रकार के बाद अन्य कई प्रकार होते हैं, जिनमें दो हैं समलंब और पतंग। समलंब जो कि ट्रेपीजियम भी कहा जाता है, इसमें इसमें सिर्फ विपरीत भुज समांतर होते हैं, वो भी सिर्फ एक भुज, यानी AB और CD समांतर है, बल्कि AD और BC समांतर नहीं है। इसे समलंब कहते हैं। पतंग, यहाँ ABCD एक पतंग है। पतंग के सम्मुख भुज समान होते हैं, यानी AB और AD समान है, DC और BC समान है। अंत में हम सभी चतुर्भुज के बारे में फिर से एक और एक बार देखते हैं। यहाँ देखिए quadrilateral जिसे चतुर्भुज कहते हैं, इसके तीन भाग में बांटे जाते हैं। यह है समलंब, यह है समांतर चतुर्भुज, यह है पतंग। अगर हम देखें तो आयत भी एक समांतर चतुर्भुज ही है। फर्क बस यही है कि समांतर चतुर्भुज में सभी कोण समकोण नहीं होता, बल्कि आयत में होता है। देखें तो समचतुर्भुज भी एक पतंग है। पतंग में सम्मुख भुज समान होते हैं, बल्कि समचतुर्भुज में सभी भुज समान होते हैं। इस प्रकार से समचतुर्भुज एक समांतर चतुर्भुज भी है, क्योंकि इसके भी भुजाएँ परस्पर समांतर होती हैं। फर्क सिर्फ इतना है, इसमें सभी भुज समान है, इसमें बस विपरीत भुजाएँ समान है। वर्ग को देखें तो वर्ग आयत भी है और समचतुर्भुज भी है। इन दोनों में फर्क सिर्फ इतना है कि समचतुर्भुज में सभी कोण समकोण नहीं होता, बल्कि वर्ग में सभी कोण समकोण होता है। आयत और वर्ग में सिर्फ इतना ही फर्क है कि आयत में सिर्फ विपरीत भुजाएँ समान होती है, बल्कि वर्ग में सभी भुजाएँ समान है। सिर्फ इस तस्वीर से हमें पूरे चतुर्भुज के बारे में अच्छे से ज्ञात हो सकता है। तो एक बार मैं फिर से दोहराता हूँ। यह है चतुर्भुज। चतुर्भुज तीन भाग में है। यह है समलंब, यह है समांतर चतुर्भुज, यह है पतंग। समचतुर्भुज, पतंग और समांतर चतुर्भुज ही है और आयत एक समांतर चतुर्भुज ही है। वर्ग एक समचतुर्भुज तथा आयत भी है। धन्यवाद।